नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने office Guru चैनल में। दोस्तों आज हम Excel में सीखने वाले हैं कि हम किसी भी पेमेंट ड्यू डेट के बाद एक Reminder दे सकते हैं कि ताकि आपको समझ में आए कि कस्टमर की ड्यू डेट क्या हो गई है और उनके कितने पेमेंट बाकी है। तो इसी यहाँ पे हम यहाँ पे यूज़ करेंगे दोस्तों एक सिंपल सा if function के साथ छोटा सा एनालिसिस करेंगे और ये हम Reminder फाइंड आउट करेंगे। तो Excel में आज हम सीखने वाले कि Excel के अंदर हम Reminder कैसे अप्लाई करते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरू करने से पहले दोस्तों आपको एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आपने आपके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों मेरे पास एक डेटा है जहाँ पे मैंने कुछ कस्टमर के नाम लिखे हैं, उन्होंने कौन से प्रोडक्ट हमारे यहाँ से लिए, उनकी पेमेंट क्या है, उनकी पेमेंट ड्यू डेट भी मैंने यहाँ पे अपडेट किए। अभी हमें Reminder किस तरीके से चाहिए, देखिए दोस्तों यहाँ पे अगर हमें ये देखना है कि आज की डेट में अगर प्लस हमने फाइव डेज कर दिए और वो डेट से अगर कम डेट है तो हमें Reminder चाहिए, तो हम किस तरीके से ऐड कर सकते हैं। तो डेली डेली तो हम ये आज की डेट तो इंसर्ट नहीं कर सकते दोस्तों, तो वहाँ यहाँ पे हम यूज़ करेंगे टुडे फंक्शन। टुडे फंक्शन क्या करता है दोस्तों, इस फंक्शन को अगर आपने अप्लाई किया, इसके पैरामीटर कुछ भी नहीं है, बस आपको ओपन ब्रैकेट क्लोज ब्रैकेट करना है। जैसे आपने एंटर प्रेस कर दिया तो दोस्तों आपके सिस्टम में जो डेट है अभी फिलहाल वो डेट यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगी। तो ये करंट डेट के अंदर अगर हम प्लस फाइव करेंगे तो दोस्तों डेट कौन सी हो जाएँगी, तो देखिए दोस्तों डेट आ गई सेकेंड जनवरी 2021। सेकेंड जनवरी 2021 से जितनी भी छोटी डेट अगर पेमेंट ड्यू डेट में आती है तो यहाँ पे हमें चाहिए Reminder. तो चलिए यही लॉजिक हम यहाँ पे यूज करेंगे दोस्तों, वो भी if function के साथ। If function जो है दोस्तों, if function के ऊपर भी एक मेरा छोटा सा वीडियो दोस्तों, प्लीज आप उसे देख लीजिए। If function बहुत ही ज़रूरी फंक्शन है, एनालिसिस करने के लिए बहुत ही यूजफुल फंक्शन है। एक बार आपके उसके अंदर के आर्गुमेंट सिंटैक्स अगर मालूम हो गए तो दोस्तों आप if function के अंदर और भी Excel के बहुत सारे फंक्शंस ऐड कर सकते हैं दोस्तों। तो मैं छोटा सा आपको एक डेमो देता हूं दोस्तों कि if function है क्या। If function के अंदर दोस्तों तीन आर्गुमेंट फिक्स है दोस्तों, logical test comma value if true और वैल्यू if false. अगर आपकी लॉजिकल टेस्ट अगर आपने कर दी, अगर उसकी जो रिजल्ट है अगर ट्रू है तो आपको क्या चाहिए या कौन सा फंक्शन अप्लाई करना है या आपको यहाँ पे क्या टाइप करके चाहिए, तो वो आपको यहाँ पे देना पड़ता है। उसके बाद कॉमा, अगर वो कंडीशन अगर जो लॉजिकल टेस्ट है अगर फॉल्स है, अगर गलत हो रही है, गलत रिजल्ट आ रहा है, तो उसके बदले में आपको यहाँ पे क्या चाहिए वो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसके आर्गुमेंट्स आपको समझ में आए। Parameters logical test comma value if true value comma value if false. देखिए हम यहाँ पे इजीली यहाँ पे इफ फंक्शन अप्लाई करेंगे। देखिए दोस्तों इज इक्वल टू इफ, अगर ये डेट जो है, देखिए दोस्तों ये डेट जो है वो छोटी है क्या, लेस देन किस डेट से, आज की डेट से, तो टुडे लिखेंगे क्योंकि आज की डेट हम यहाँ पे डिस्प्ले नहीं करेंगे या हाथों से नहीं लिखेंगे दोस्तों। इफ ये जो पेमेंट ड्यू डेट जो है वो छोटी है क्या आज की डेट से, और आज की डेट में हम प्लस करेंगे फाइव, मतलब आज की डेट प्लस फाइव, जो भी डेट आएगी उस डेट से ये डेट पेमेंट ड्यू डेट छोटी है क्या, कॉमा वैल्यू इफ ट्रू, अगर है तो, तो क्या चाहिए दोस्तों, कोटेशन मार्क में हम यहाँ पे लिखने वाले Reminder. कोटेशन मार्क में क्यों लिख रहे हैं दोस्तों, क्योंकि कोटेशन मार्क में जो भी हम टेक्स्ट अप्लाई करने वाले वो टेक्स्ट आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक टाइप करके आएगा दोस्तों सेल के अंदर, ठीक है, कॉमा और वो फिक्स हो जाएगा। अगर नहीं है तो दोस्तों तो quotation mark double quotation mark दीजिए, इसका मीनिंग है दोस्तों फिर ब्लैंक छोड़िए, सेल के अंदर कुछ भी अपडेट मत कीजिए। और मैं ब्रैकेट क्लोज करके एंटर करूंगा तो देखिए आ गया Reminder, ठीक है। इसी फंक्शन को हम नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे तो देखिए दोस्तों ब्लैंक, तो ये ब्लैंक हो गया, ये इसके अंदर फंक्शन है आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएंगे फॉर्मूला बार में। तो देखिए दोस्तों, तो आपको इन कस्टमर को क्या करना पड़ेगा, फोन करना पड़ेगा दोस्तों कि आपकी इतनी पेमेंट बाकी है दोस्तों, ठीक है नहीं। और ये इन लोगों को फोन करने की जरूरत नहीं, ये ऑटोमेटिक ये फंक्शन डेली चेंज होते रहेंगे दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे टुडे फंक्शन अप्लाई किया है ना। ये टुडे फंक्शन क्या करेगा दोस्तों, ऑटोमेटिक आपके सिस्टम की जो करंट डेट है उसके हिसाब से ये वर्क करते रहेगा और आपको Reminder आता रहेगा। आपको ये फंक्शन वापस अप्लाई करने की जरूरत नहीं दोस्तों। जैसे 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 ये डेट्स चेंज होते रहेगी सिस्टम के, आपको यहाँ पे चेंजेस दिखाई देते रहेंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये था हमारा आज का सेशन कि Excel में Reminder कैसे ऐड करते हैं। दोस्तों ये तो बहुत ही ज़रूरी फंक्शन है, ये बस मैंने आपको पेमेंट ड्यू डेट पे बताया, आप आपके डेटा के हिसाब से इजीली अप्लाई कर सकते हैं, ये आपके लिए बहुत ही ज़रूरी फंक्शन है। आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये मेरा सेशन, ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक और कमेंट करना मत भूलिए दोस्तों। बहुत बहुत शुक्रिया और धन्यवाद।